नमस्कार, मैं हर्षराज और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम। सो फाइनली लंबे इंतज़ार के बाद आईपीएल का शुभारंभ होने वाला है और पहला मैच खेला जाएगा सीएसके और आरसीबी के बीच। और जैसा कि आप जानते हैं सीएसके का मैच उसके ही घर पर मतलब चिदम्बरम स्टेडियम में हो रहा है। तो आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे कि दोनों ही दोनों ही टीम कितने बार हेड टू हेड मुकाबले में जीती है और पिच रिपोर्ट क्या है और कौन से प्लेयर अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं और आज का मैच किसके पक्ष में ज़्यादा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पिच रिपोर्ट की। तो चिदम्बरम स्टेडियम की जो पिच रिपोर्ट है वो स्पिन फ्रेंडली है। हालांकि ये भी देखा गया है कि जो टीम यहाँ पहले बैटिंग करती है उसकी जीत पक्की मानी जाती है, क्योंकि अगर हम चिदम्बरम स्टेडियम की बात करें तो यहाँ पर टोटल 76 आउट ऑफ 76 आउट ऑफ 46 मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है। और जबकि यहाँ पे 60% चांस हो जाते हैं कि 46% जो बैटिंग टीम जो टॉस जीतती है टीम उसी के पक्ष में ये मैच होता है। तो अगर हम बात करें चिदम्बरम स्टेडियम की तो इसमें बैट टॉस बहुत मायने रखता है और जो टीम पहले बैटिंग करती है उसका उसके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण पिच हो सकता है। और अगर हम सीएसके और आरसीबी की हेड टू हेड की रिकॉर्ड करें, हेड टू हेड की रिकॉर्ड की बात करें तो 31 बार, जी हाँ 31 बार इन दोनों टीमों का आमना सामना हुआ है, जिसमें से 20 बार सीएसके ने जीत में बारी बाजी है और वही 10 बार, सिर्फ 10 बार आरसीबी ने इस मैच को जीता है और एक बार मुकाबला बिना नतीजे का रहा, मतलब कि ड्रॉ हो गया। और अगर हम दोनों ही टीम के स्क्वाड की बात करें तो दोनों की दोनों ही टीम के स्क्वाड इस बार बहुत ही लाजवाब है। और अभी हम आरसीबी की बात करें तो आरसीबी में अगर पहले बैटिंग करने आते हैं और अगर टीम पहले टॉस जीती है और पहले ओपनिंग करने आती है तो ओपनिंग जोड़ी आरसीबी और सीएसके की दोनों ही काफ़ी डिफरेंट है, पर सीएसके और आरसीबी की ओपनिंग में काफ़ी ज़्यादा फर्क देखने को मिलता है। जहां आई जहां पिछले कई सारे आईपीएल में आपने देखा होगा कि आईपीएल के जो ओपनर्स बैट्समैन हैं फैफ डुप्लेसी और विराट कोहली, इन दोनों की जोड़ी जब भी आती है ग्राउंड में धमाल मचाती है। दोनों अगर लंबे समय तक टिक जाए तो 200 का आंकड़ा भी छोटा पड़ जाता है। और अगर मिडल ऑर्डर की बात आती है तो उसमें ग्लेन मैक्सवेल और कैमरॉन ग्रीन और साथ ही दिनेश कार्तिक भी अपना काम पूरा कर देते हैं, जो उनके लिए काफ़ी इम्पैक्टफुल हो सकता है। और अगर हम अगर हम आरसीबी के बॉलर की बात करें तो मोहम्मद सिराज, जोसेफ, अक्षित, आकाशदीप और करण शर्मा, ये तीनों और ये चारों, माफ़ करिएगा, ये चारों बहुत ही अच्छे प्लेयर्स हैं और काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट छोड़ सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने पहले ही कहा कहा था कि ये पिच स्पिन फ्रेंडली है और यहाँ पे स्पिनरों का जलवा रहेगा। अगर हम स्पिनरों का रिकॉर्ड देखें तो स्पिनर ने यहाँ बॉलिंग करते हुए अपने ओवर में सात रन का एवरेज स्कोर दिया है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और अगर पेसर की बात करें तो यहाँ पेसर कभी-कभी आठ रन, कभी दस रन और कभी-कभी एक ही ओवर में बीस रन भी दे जाते हैं। और अगर हम आईपीएल के मिडल ऑर्डर की बात करें, आई मीन मेरे हाँ, माफ़ करिएगा, अगर हम बात करें मिडल ऑर्डर के आरसीबी के तो इसमें मैक्सवेल और कैमरॉन ग्रीन बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। और ऑप्शन की बात करें तो दिनेश कार्तिक भी बहुत अच्छे फिनिशर हैं, लेकिन उनकी बैटिंग आने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि वो बहुत ही निचले स्तर पर बैटिंग करने आते हैं। चलिए बात करते हैं सीएसके की।
अगर हम सीएसके की ओपनिंग जोड़ी देखें तो गायकवाड़ और इस बार तो रचिन रविंद्रा भी हैं जो काफ़ी अच्छे पोजीशन में है और उन्होंने वर्ल्ड कप में तो आपने उनका प्रदर्शन देखा ही होगा। काफ़ी अच्छा पोजीशन है और काफ़ी अच्छा इनका तालमेल भी है। हालांकि दुख की बात यह है कि इस साल और सीएसके के आज के मैच में भी धोनी कप्तानी नहीं कर रहे हैं। उन्होंने अचानक से ये सरप्राइज फैन को दिया है, तो शायद धोनी जी फ्यूचर को देखते हुए ही अपना कोई प्लान बना रहे हैं और उन्होंने ये ट्वीट करके खुद ही लिखा था कि वो अपने नए रोल के लिए एकदम तैयार हैं। और अगर सीएसके के बॉलर की बात की जाए तो सीएसके के बॉलर की काफ़ी अच्छी तालमेल है और काफ़ी अच्छे स्क्वाड है इनके, जिसमें आप मोइन अली, रविंद्र जडेजा और दीपक चाहर के साथ भी जा सकते हैं। दीपक चाहर एक पेसर बॉलर हैं और वो काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट भी छोड़ते हैं और 2022 और 2020 में इनका काफ़ी अच्छा प्रदर्शन भी रहा है और इनके पास पर्पल कैप भी था, कैप भी था। वहीं मोइन अली की बात की जाए तो मोइन अली ने पिछले साल ही पिछले साल ही तीन बार मतलब तीन बार विराट कोहली को चलता किया था और एक बार फैफ डुप्लेसी का भी शिकार किया था। वहीं जडेजा की बात करें तो जडेजा ने फैफ डुप्लेसी, विराट कोहली और मैक्सवेल का भी शिकार किया है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे स्पिनर का जलवा होने वाला है और लेग स्पिन तो इसमें खासकर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। तो चलिए आज हम इम्पैक्ट प्लेयर की बात करें कि इसमें इम्पैक्ट प्लेयर का क्या अहम रोल रहेगा। तो अगर सीएसके पहले चेस करने आती है तो इस हिसाब से अगर हम बताएं तो बेस्ट प्लेयर हो सकते हैं दोनों ही टीम के, हम दोनों ही टीम की बात करेंगे, जिसमें Dinesh Karthik, Faf du Plessis, Rajat Patidar, Ruturaj Gaikwad, Ravindra Jadeja, Glenn Maxwell और Rachin Ravindra, Cameron Green, Shardul Thakur, Mukesh Choudhary और महीशा तीक्षणा होंगे। ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट प्लेयर होंगे और की प्लेयर भी होंगे आपके लिए। अगर आप चाहें तो इसको यूज़ भी कर सकते हैं और अपनी एनालाइज भी कर सकते हैं। और अगर हम बैंगलोर की बात करें, अगर बैंगलोर चेस करनी आती है तो उस हिसाब से Dinesh Karthik, Faf du Plessis, Virat Kohli और चेन्नई की तरफ से Shivam Dube, Ruturaj Gaikwad, Ravindra Jadeja, Rachin Ravindra, Cameron Green और शार्दुल ठाकुर, ग्लेन मैक्सवेल काफ़ी अहम भूमिका निभाने वाले हैं। अगर ग्लेन मैक्सवेल की बात की जाए तो आपने वर्ल्ड कप में देखा ही होगा जब ऑस्ट्रेलिया की टीम लगभग मैच हार ही चुकी थी, लगभग हार की कगार पर थी, उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल ने आके अकेले दोहरा शतक जड़ा था। और उनकी आप शॉट सिलेक्शन जानती हैं कि वो कितनी अच्छी टैपिंग करते हैं, चाहे बॉलर कोई भी हो या कितना ही बड़ा प्लेयर क्यों ना हो, वो सब किसी को भी नहीं बख्शते हैं। और अगर हम बीच के रास्ते की बात करें कि दोनों ही टीम में अगर बराबर स्कोर होता है या यानी कि एवरेज या फिर ज़्यादा हाई भी होता है, तो उस हिसाब से Dinesh Karthik, Virat Kohli, Daryl Mitchell, Shivam Dube, Ruturaj Gaikwad, Ravindra Jadeja, Glenn Maxwell और रचिन रविंद्रा, दीपक चहर, अल्जारी जोसेफ और महीशा तीक्षणा के साथ जा सकते हैं। वैसे तो अगर यहाँ पे बॉलर्स की बात की जाए तो सीएसके का पलड़ा ज़्यादा भारी लग रहा है और आरसीबी के बॉलर्स का इतिहास है कि वो बैटिंग तो अच्छी कर लेते हैं लेकिन बॉलिंग अच्छी नहीं कर पाते हैं। बॉलिंग में क्या कमी रह जाती है ये तो आज के मैच में ही पता चलेगा, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है और हम उम्मीद करते हैं कि यह मुकाबला काफ़ी रोमांचक हो। और ये कहा भी जा रहा है कि ये एम एस धोनी का लास्ट आईपीएल मैच है, तो एम एस धोनी के लिए बेस्ट ऑफ लक और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।